हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट ईवीएस के वीक नंबर 28 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है chapter 21 FOOD AND FUN। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, circle the food items required for preparing kadah prasad. कड़ाह प्रसाद बनाने के लिए यूज़ किए जाने वाले, it means जो ज़रूरी आइटम्स हैं, फूड आइटम्स, आप बच्चों उन पर सर्कल करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हैं व्हीट फ्लोर, शुगर, चीनी, मिल्क, दूध, सॉल्ट, नमक, कड़ाही पत्ता या फिर कह सकते हैं करी लीफ, करी पत्ता, वाटर, घी, क्यूमिन सीड्स। तो बच्चों हमें कड़ाह प्रसाद बनाने के लिए ज़रूरत होती है व्हीट फ्लोर की, गेहूं के आटे की, इस पर सर्कल करेंगे, शुगर की, मिल्क की, वाटर की और घी की। तो बच्चों आप इन पर सर्कल करेंगे। आप बच्चों पिक्चर में देख सकते हैं ये है कड़ाह प्रसाद। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर टू है, match the raw ingredient with the final product. बच्चों यहाँ पर कच्चे जो इंग्रेडिएंट है, सामग्री है, उसे उनके फाइनल प्रोडक्ट से मैच करना है। तो बच्चों फर्स्ट है व्हीट फ्लोर, गेहूं का आटा। तो बच्चों इससे क्या बनती है? चपाती, इसके साथ मैच करेंगे। पल्सेस, दालें, तो बच्चों इससे दाल बनती है, इसके साथ मैच करेंगे। Potato and cabbage, it means आलू और गोभी, तो बच्चों इससे क्या बनती है? करी, it means सब्जी बनती है। रिफाइंड फ्लोर से तो बच्चों बनता है क्या? केक। रिफाइंड फ्लोर किसे कहते हैं? मैदा को। नेक्स्ट है मिल्क, तो बच्चों मिल्क से क्या बनता है? मिल्क से बनती है खीर, तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। अब है question number three, fill in the given blanks with the appropriate word. बच्चों यहाँ पर सही वर्ड ब्लैंक में फिल करना है। I like the food prepared at, मुझे कहाँ पर बना खाना अच्छा लगता है? तो बच्चों घर पर, यहाँ लिखेंगे home. I like the food prepared at home. My favourite dish is, मेरी जो फेवरेट डिश है वो क्या है? तो सभी बच्चे यहाँ पर अपनी अपनी पसंदीदा डिश का नाम लिखेंगे, जैसे कि आलू पूरी। I know how to cook, मुझे पता है कि कैसे क्या पकाया जाता है। तो नेम ऑफ एनी फूड, किसी भी आप फूड का नाम लिखेंगे यहाँ, डिश का या फिर ड्रिंक का, पेय पदार्थ का। तो बच्चों मुझे पता है कि कैसे हलवा पकाया जाता है, तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे हलवा। नेक्स्ट है my prepares food for me at home, मेरी माँ घर पर मेरे लिए तैयार करती हैं। तो बच्चों यहाँ पर मदर लिखेंगे। I miss the meal of my school, मैं अपने स्कूल के किस मील को, किस भोजन को मिस करता हूँ? तो बच्चों आलू पूरी को। तो बच्चों यहाँ पर लिखेंगे आलू पूरी। बच्चों आप यहाँ देख सकते हैं। नेक्स्ट है have you ever gone to eat langar, क्या कभी आप लंगर खाने गए हैं? राइट when and where, तो लिखिए कब और कहाँ। तो बच्चों आंसर है yes I have gone to eat langar on Guru Nanak Jayanti, मैं गुरु नानक जयंती पर लंगर खाने गया हूँ। तो बच्चों पिक्चर में आप देख सकते हैं ये क्या है, इस तरीके से लंगर लगाया जाता है।
अब बच्चों क्वेश्चन है what is your favourite food. बच्चों यहाँ पर आप अपने फेवरेट फूड का नाम लिखेंगे। Write a recipe of the same with the help of elders. और बच्चों आप अपने एल्डर्स की मदद से इसकी रेसिपी लिखेंगे। You can also draw the picture और पेस्ट वन इफ अवेलेबल. बच्चों यहाँ पर आप पिक्चर बना भी सकते हैं और पेस्ट भी कर सकते हैं। तो बच्चों आंसर है aloo puri is my favourite food. Aloo puri मेरी फेवरेट फूड है। तो बच्चों यहाँ पर पटेटो करी रेसिपी कैसे बनाएंगे? फर्स्ट सबसे पहले heat oil in a pan, एक पैन में ऑयल को गर्म करें and add hing cumin seeds to it, और इसमें हींग और जीरा डाल दें। After this add green chilli, ginger paste and chopped tomato, और उसके बाद इसमें हरी मिर्च का पेस्ट, अदरक का पेस्ट और चॉप्ड टमाटो, इट मीन्स कटे हुए टमाटर डाल दें and let it cook for a couple of minutes, और इसे कम से कम दो मिनट तक पकने दें। After that add turmeric, chilli, coriander and salt and mix it. इसके बाद इसमें हल्दी, मिर्च, धनिया मिला दें और इसमें नमक डाल के मिक्स कर दें। आफ्टर दिस और इसके बाद मैश द पटेटोज, अब पटेटो जो हैं, आलू जो हैं, उन्हें मैश कर दें, घिस दें। Add three cup of water, अब उसमें तीन कप और पानी मिलाएं and cook for ten minute, और दस मिनट के लिए पकाएं। टर्न ऑफ द गैस, उसके बाद गैस को टर्न ऑफ कर दें। After that add amchur on top, और उसके बाद उसमें अमचूर डालें। अब बच्चों नेक्स्ट है पूरी रेसिपी। अब बच्चों यहाँ पर देखेंगे पूरी रेसिपी, पूरी कैसे बनानी है। Take flour in a bowl, एक कटोरे में आटा लें and knead the dough by adding salt, oil and all the spices in it, और उसमें सभी मसाले, नमक और तेल डालकर इसे, इसके डो को अच्छे से नीड कर लें, इट मीन्स गूंथ लें। After this keep this dough for ten minutes, उसके बाद दस मिनट के लिए इस डो को रख दें। Now make a ball of equal size from this dough, और अब इस डो से आप इक्वल साइज की बॉल बना लेंगे। एंड रोल इट आउट, और इसे रोल करेंगे। आफ्टर दिस, और इसके बाद take a pan, it means कढ़ाई लें and put oil in it, इसमें ऑयल डालें and fry the puri and take them out in a plate, और उसके बाद पूरियों को फ्राई करें और उन्हें फिर प्लेट में निकाल लें। तो बच्चे यहाँ पर देख सकते हैं picture of your favourite food aloo puri. तो यहाँ पर सभी बच्चे अपने अपने फेवरेट फूड की पिक्चर को ड्रॉ करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.